Hello students, how are you all? I hope you all are good. So let's start our today's topic. हमारा आज का टॉपिक है spinning cotton yarn. Spinning cotton yarn में हमको ये दे रखा है कि देखिए जो एक्टिविटी है वो तो है, बाकी इसमें जैसे दे रखा है the process of making yarn from fibres is called spinning. मतलब स्पिनिंग क्या है, स्पिनिंग की डेफिनेशन दे रखी है कि process of making yarn, yarn मतलब धागा, धागे को बना, धागा बनाने का जो प्रोसेस है, फाइबर्स से जो धागे बनते हैं उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, spinning. Okay, in this process fibres from a mass of cotton wool are drawn out and twisted. This brings the fibres together to form a yarn. मतलब इस प्रोसेस में क्या होता है, fibres from a mass of cotton wool are drawn out. मतलब जो फाइबर्स होते हैं वो कहाँ से निकाल, निकाले जाते हैं, मास ऑफ कॉटन वूल, मतलब कॉटन वूल के मा-, मास से, मतलब गुच्छे से फाइबर्स निकाले जाते हैं और उनको ट्विस्टेड किया जाता है। This brings the fibres together to form a yarn. ये क्या फिर this brings the fibres together मतलब फिर क्या होता है, ये फाइबर्स को टुगेदर लाता है और उससे यार्न धागे बन जाते हैं। A simple device used for spinning is a hand spindle, also called takli. मतलब इसके लिए एक सिंपल सी डिवाइस यूज़ की जाती है स्पिनिंग के लिए, जिसको हैंड स्पिंडल, हैंड स्पिंडल होती है वो, जिसको क्या कहा जाता है, टकली। देखिए फिगर 3.10 में दिखा रखा है, ये लंबा सा स्ट्रक्चर वो क्या है, इसको बोलते हैं टकली। Another hand operated device used for spinning is charkha. एक और हैंड ऑपरेटेड डिवाइस होती है जो कि स्पिनिंग के काम आती है, वो होती है चरखा। देखिए फिगर 3.11 में दे रखा है, ये चरखा, ये चरखे की फिगर दे रखी है, ये भी स्पिनिंग में काम आती है। Use of charkha was popularised by Mahatma Gandhi as part of the independence movement. चरखा तो आप सभी को पता है कि महात्मा गांधी के टाइम से ही पॉपुलर था as a part of the independence movement movement. He encouraged people to wear, he encouraged people to wear clothes made of homespun yarn termed as khadi and shun import, imported cloth made in the mills of Britain. मतलब कि वो महात्मा गांधी जी एनकरेज करते थे लोगों को कि होम स्पन, मतलब होम स्पन के धागों के कपड़े पहनो, जो कि क्या होते हैं, जो कि किससे बने हुए होते हैं, ब्रिटेन की मिल से बने हुए होते थे, वो पहनो, वो एनकरेज करते थे। इसको कि क्या कहा जाता था, To popularise and promote Khadi, the government of India constitute a body called Khadi and Village Industries Commission in 1956। फिर उसको पॉपुलराइज करने के लिए, खादी को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक बॉडी कॉन्स्टिट्यूट की जो क्या कहला, कहलाती है, Khadi and Village Industries Commission in 1956। एक बॉडी कॉन्स्टिट्यूट की Khadi and Village Industries Commission कब की थी? 1956 में। Spinning of yarn on a large scale is done with the help of spinning machine. Spinning of yarn on a large scale is done with the help of spinning machines. मतलब अगर लार्ज स्केल में, बड़े पैमाने में धागे बनाने हैं तो वो किस, किससे होता था? स्पिनिंग मशीन से। बड़ी बड़ी स्पिनिंग मशीन्स होती थी, उनसे होता था। After spinning yarns are used for making fabrics. Spinning के प्रोसेस के बाद जो धागे बनते थे वो किस, किसमें काम आते थे? वो फैब्रिक्स बनाने में काम आते थे। ओके स्टूडेंट्स, तो ये था हमारा आज का टॉपिक Spinning Cotton Yarn। तो ये सब ये क्लियर हो गया ना, आप इसे रीड आउट ज़रूर करना। ओके, तो कल हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे yarn to fabric. Okay, thank you students.